C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का पाठ पच्चीस, Chatpati Paheliyan, पृष्ठ एक सौ निन्यानवे। पहेली एक, कूटी जाती, पीसी जाती, भोजन तीखा खूब बनाती। खाने में जो ज़्यादा डल गई तो फिर मुँह से निकली सीसी। आँख नाक से निकले पानी, याद दिला दूँ सबको नानी। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। ये है मिर्च, जिसका यहाँ चित्र दिया गया है। अब पहेली नंबर दो। कूटी जाती, पीसी जाती, खाने में पीला रंग लाती। तेल में मुझे मिलाकर दादी चोट लगे तो झट से लगाती। सबकी चोट को ठीक कराती, इसीलिए मैं सबको भाती। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। ये है हल्दी, जिसका यहाँ चित्र दिया गया है। अब आई तीसरी पहेली, पृष्ठ दो सौ। काले काले मोती जैसी छोटी सी पर गोल हूँ, बारीक पीसी या दरदरी मैं तीखे स्वाद वाली हूँ। मीठे और नमकीन में भी मैं दोनों में ही डाली जाती हूँ। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। सोचो सोचो। बच्चों, ये है काली मिर्च, जिसका यहाँ चित्र भी दिया गया है। अब अगली पहेली। मैं पतला सा पर छोटा हूँ, भूरा भी हूँ और काला भी हूँ। गरम घी और तेल में मैं खुशबू फैलाता हूँ, दही और जलजीरे में भून कर डाला जाता हूँ। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। ये है ज़ीरा, जिसका यहाँ चित्र भी दिया गया है। अब अगली पहेली। हरे रंग की जीरे जैसी ठीक हाजमा रखती है। खाने के बाद मुझे खाते मैं मुँह का स्वाद बढ़ाती। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। ये है अजवाइन।
पृष्ठ 201। अब अगली पहेली सुने। कील जैसी दिखती हूँ पर मैं एक कली हूँ, चॉकलेटी भूरे रंग की तेज खुशबू वाली हूँ। जब दर्द होता दांत में तब मुझे रखते दांत में। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। ये है लौंग, जिसका यहाँ चित्र भी दिया गया है। किन्हीं दो मसालों के लिए पहेलियाँ बनाओ और अपनी क्लास में पूछो। उन मसालों के चित्र बनाकर उनका नाम भी लिखो। पता करो तुम्हारे घर में खाने में कौन-कौन से मसाले काम में लाए जाते हैं, उनकी सूची बनाओ। अपने साथियों की सूची भी देखो। अपने दादा दादी, नाना नानी से पता करो जब वे बच्चे थे तब उनकी रसोई में कौन-कौन से मसाले अधिकतर इस्तेमाल होते थे। एक ऐसे मसाले का नाम लिखो जो नमकीन और मीठी दोनों ही चीज़ों में डाला जाता है। पता करो खाने को खट्टा बनाने के लिए उसमें क्या-क्या डाला जाता है। पृष्ठ 202। मैं हूँ कुट्टन। मैं केरल में रहता हूँ। मेरे घर के आँगन में मसालों का बगीचा है। वहाँ मैं तेज़ पत्ता, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च आदि को उगते देखता हूँ। पता करो क्या तुम्हारे इलाके में किसी मसाले के पौधे हैं? उनके नाम लिखो। कक्षा में कुछ साबुत मसालों के थोड़े से नमूने लाओ। इकट्ठे किए गए मसालों के नाम तालिका में लिखो। अपनी आँखें बंद करके सभी मसालों को बारी-बारी से छूकर और सूंघकर पहचानने की कोशिश करो। जिन्हें तुम पहचान पाते हो उनके नाम के आगे सही का निशान लगाओ, ना पहचान पाने पर गलत का निशान लगाओ और इस प्रकार तालिका बनाओ। मसाला नंबर एक, मसाले का नाम, सूंघ कर पहचाना, छू कर पहचाना। इस प्रकार मसालों की तालिका बनाओ। चलो अब बनाएँ आलू की चटपटी चाट। इसके लिए चाहिए उबले हुए आलू जो कक्षा में सभी के लिए पूरे हो जाएँ, नमक, लाल मिर्च, अमचूर अथवा नींबू स्वाद के अनुसार। पृष्ठ 203। अगर मिल सके तो भुना जीरा, काला नमक, गरम मसाला और हरे धनिया के पत्ते।
आलू छीलकर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लो। इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक, लाल मिर्च और अमचूर या नींबू डालो। चाट का स्वाद बढ़ाने के लिए इसमें थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा, काला नमक और गरम मसाला डालो। आलूओं को अच्छी तरह से हिला लो। इसके ऊपर कटा हुआ हरा धनिया डाल दो तो बात ही क्या। चटपटी चाट खाने के लिए तैयार है। कैसी लगी तुम्हें आलू की चाट? सोचो, अगर चाट में मसाले ना डाले होते तो इसका स्वाद कैसा होता? एक तरह की चाट बनाना और सीखो। कक्षा में उसे मिल बांट कर खाओ। कम मसाले और तेज़ मसालों वाली चीज़ खाने से जीभ पर कैसा लगता है? अध्यापकों के लिए। गरम मसाला कई मसालों का पिसा हुआ पाउडर होता है, जैसे ज़ीरा, इलायची, छोटी और बड़ी, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, तेज़पात के पत्ते, सौंठ आदि। उसे गरम मसाला कहते हैं। Chatpati Paheliyan. अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का पच्चीसवां पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.